आइए क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं। कह रहा है एस पी डी संकेतन द्वारा निम्नलिखित क्वांटम संख्याओं वाले कक्षकों को बताइए। तो जो एस पी डी एफ हम लोग संकेतन देते हैं तो उसके आधार पर हमें बताना है कौन से कक्षक हैं। तो देखिए एन बराबर वन, एल बराबर जीरो। तो जब एन बराबर वन तो हमने बताया था कि एन जो होता है वो पहले लिखा जाता है, तो एन बराबर वन है तो वन पहले लिख देंगे, और एल बराबर जीरो है तो S P D F G H, S के लिए एल की value zero one two three four five ऐसे लिखा जाता था। तो अब जीरो है एल बराबर तो वन एस हो जाएगा, तो वन एस कक्षक हो गए। जब एन बराबर वन तथा एल बराबर जीरो तो वन एस, एन बराबर थ्री एल बराबर वन। तो हमने बताया था कि जो मुख्य क्वांटम संख्या वो पहले लिखी जाती है, तो एन बराबर थ्री एल बराबर वन तो पी होगा तो थ्री पी लिखा जाएगा। मुख्य क्वांटम संख्या पहले लिखी जाती है तो थ्री पी के पहले है। इसी प्रकार एन बराबर फोर एल बराबर टू तो फोर पहले आ जाएगा, एल बराबर टू है, डी के लिए होता है तो फोर डी हो जाएगा। एन बराबर फोर एल बराबर थ्री तो एल बराबर थ्री एफ के लिए होता है, और पहले फोर होगा तो फोर एफ हो जाएगा, तो फोर एफ लिख दिया गया। तो इस तरह हम लोग कक्षकों में इस तरह रिप्रेजेंट करते हैं जो यहाँ पर लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं। कह रहा है कारण देते हुए बताइए कि निम्नलिखित क्वांटम संख्या के कौन से मान संभव नहीं है। तो हमको ये बताना है <clears throat> कि कौन से मान संभव नहीं है। तो देखिए पहले में ही n बराबर जीरो, n बराबर जीरो का मतलब मुख्य क्वांटम संख्या जीरो है, और मुख्य क्वांटम संख्या जीरो होने का मतलब कि ये न्यूक्लियस है, और न्यूक्लियस के चारों ओर अगर पहली कक्षा है तो n बराबर वन हो जाता है। पहली कक्षा है और उसमें इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि n जो मुख्य क्वांटम संख्या है वो हमारी कक्षा को बताती है, सेल को। तो जब n बराबर जीरो हो गया इसका मतलब उसमें सेल है ही नहीं, केवल नाभिक है, तो ऐसा संभव नहीं हो सकता, इसलिए संभव नहीं है क्योंकि n बराबर जीरो है, क्योंकि नाभिक अकेला हो गया, कोई कक्षा ही नहीं। आगे देखते हैं, खा में कह रहा है n बराबर वन, एल बराबर जीरो, एम एल बराबर जीरो, अब एन बराबर वन तो ये पहले लिखा जाएगा। एल बराबर ज़ीरो, अभी हमने बताया था ज़ीरो होगा तो यस होगा तो वन एस है। एम एल बराबर ज़ीरो, अब देखिए जो चुंबकीय क्वांटम संख्या है तो उसमें मान कितने होते हैं? L minus L comma zero से लेकर के प्लस एल तक। तो एल बराबर ज़ीरो है, इसका मतलब यस कक्षक है हमारा। तो यस के लिए एल भी ज़ीरो हो जाएगा। यस बराबर ज़ीरो लिखा जाता था। तो एन बराबर वन, एल बराबर ज़ीरो, एम भी ज़ीरो में आ जाएगा और एम एस बराबर माइनस हाफ़ या प्लस हाफ़ भी लिखे, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। इसका मतलब है कि दाएँ तरफ़ घूमता था क्लॉक वाइज तो उसको प्लस हाफ़ लिखा जाता है और वामवर्त मतलब बाएँ दिशा में घूमेगा यानी एंटी क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन घूमेगा तो माइनस हाफ़। उसका चक्रण अगर वामावर्त है मतलब एंटी क्लॉकवाइज घड़ी घूमने के उल्टी दिशा में है तो माइनस हाफ़ लिखा जाता है। घड़ी घूमने की दिशा में है यानी दाहिनी, दाहिना वर्त बोलते हैं तो प्लस हाफ़ होगा। तो चाहे माइनस हाफ़ लिखे चाहे प्लस हाफ़, उससे फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये चीज़ संभव है, तो खा हमारा सही हो जाएगा। अब गा देखते हैं, गा में क्या कह रहा है? गा में कह रहा है कि एन बराबर एन बराबर वन, तो वन हो लिख दिए क्योंकि मुख्य क्वांटम संख्या पहले ही लिखी जाती है। एल बराबर वन मतलब पी हो जाएगा। एस के लिए एल की वैल्यू ज़ीरो होती है और पी के लिए वन होती है, डी के लिए टू, एफ के लिए थ्री। बार बार क्या बताएँ, बार बार बताने की जरूरत नहीं है। तो ये वैल्यू होती है। तो वन कह रहा है, इसका मतलब पी कक्षक है। अब एम एल बराबर ज़ीरो, अब पी कक्षक है तो पी कक्षक में पी सबसेल है, कक्षक नहीं सबसेल, उपकोष हिंदी में बोलेंगे, उपकोष, उपकोष। तो ये जो है, अब इसमें कक्षक कितने होंगे? यस में एक होता है, पी में तीन होते हैं, डी में पांच होते हैं, ऐसे ऐसे। तो यहाँ पर छह इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं क्योंकि एक कक्षक में विपरीत चक्रण के दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो एक दो तीन खाने हैं तो छह रह सकते हैं। अब देखिए छः रह सकते हैं। तो जो एल की वैल्यू है यहाँ पर, वो एम एल की वैल्यू, एम एल की वैल्यू जो है माइनस एल से ज़ीरो होते हुए प्लस एल तक होती है, हमने पढ़ा था। तो यहाँ पर अगर इलेक्ट्रॉन होंगे तो एम एल बराबर ज़ीरो जरूर होगा, ज़ीरो होगा, और एल बराबर वन है तो minus one zero plus one, ये इतना होगा। तो ज़ीरो है तो इसका मतलब इसमें ज़ीरो आ रहा है। और एम एस प्लस हाफ का मतलब दाहिनी तरफ घूमने वाला इलेक्ट्रॉन। तो जायज़ बात है कि इसमें इलेक्ट्रॉन भरे जाएँगे ऐसे ऐसे, तो दाहिनी तरफ वाला भी होगा, बाईं तरफ वाला भी होगा, लेकिन पता नहीं कितने इलेक्ट्रॉन भरे ये हमसे नहीं बता रहा है, लेकिन फिर भी प्लस हाफ माइनस हाफ दोनों संभव है, इसलिए गा वाला हमारा यहाँ पर। तो यहाँ पर एक चीज़ ये ध्यान देने वाली है कि जो ये एल बराबर वन लिख दिया है, एल बराबर वन, तो ये वन पी हो गया। अब हम जो यहाँ पर लिखते हैं सब कुछ संभव है, लेकिन ये वन पी जो है तो one S two S two P लिखते थे, one S two S two P three S three P three D four S ऐसे लिखते थे। तो जो NCERT में लिखे उसमें इसमें कहीं भी वन पी नहीं आ रहा है, तो वन पी संभव नहीं है। सब कुछ संभव लेकिन वन पी होता ही नहीं है। ये देखिए इतना लिखा हमने, वन पी कहीं नहीं है। <clears throat> तो इसलिए गा में चूंकि L is not equal to one असंभव है, पहली कक्षा के में पी नहीं आ रहा है कहीं भी, टू से पी शुरू हो रहा है, इसलिए वन पी नहीं हो सकता, इसलिए गा वाला हमारा असंभव है। आगे देखते हैं घा वाले में, घा यहाँ पर देखिए एन बराबर टू तो टू पहले लिख दिए, एल बराबर वन इसका मतलब पी है। अब एम एल बराबर जीरो, अब देखिए टू पी आ गया, तो one S two S two P three S, देखिए टू पी आ रहा है, इसका मतलब टू पी संभव है। अब टू पी में, टू पी में देखिए एल बराबर वन है तभी ये पी हुआ। अब इसमें तीन कक्षक हैं पी में, इस तरह से ऐसे ऐसे इलेक्ट्रॉन भरेंगे, ऐसे ऐसे। अब जो एम एल की वैल्यू है मतलब मुख्य चुंबकीय क्वांटम संख्या माइनस एल से जीरो होते हुए प्लस एल तक होती है, मतलब अब ये एल बराबर वन है तो minus one zero plus one हो जाएगी, तो इसका मतलब ये भी संभव है।
इसके लिए संभव है, लेकिन इसमें चूंकि P1 वाले में आ रहा था इसलिए संभव नहीं हो पाया। तो ये और m बराबर जीरो भी हो रहा है और चक्रण भी हमारा दायां वामावर्त दोनों हो सकता है, इसका मतलब घ वाला संभव है। आगे देखते हैं अंगा, तो अंगा में देखते हैं एन बराबर थ्री है तो थ्री पहले लिख देते हैं, एल बराबर थ्री है तो एस पी डी एफ जीरो एक दो तीन, एल बराबर थ्री है इसका मतलब थ्री एफ है। अब देखिए one S two S two P three S three P three D four S, तो इस तरह जब लिखेंगे तो NCERT में देखिएगा कहीं थ्री एफ नहीं आता है। जैसे टू पी से शुरुआत हुआ था वन पी नहीं आता, वैसे थ्री पी कहीं, थ्री एफ कहीं नहीं आता है। तो चूंकि इसमें थ्री एफ ये आ रहा है, एन बराबर थ्री और एल बराबर जब थ्री होगा तो एफ आ जाएगा, तो थ्री एफ होता ही नहीं है, इसलिए अब आगे सोचने की बात ही नहीं, इसलिए ये असंभव है। अब इसमें देखते हैं एन बराबर थ्री है, चा में देखते हैं एन बराबर थ्री इसका मतलब मुख्य क्वांटम थ्री हो गया, एल बराबर वन इसका मतलब यस हो गया, पी हो गया, जीरो के लिए यस होता है इसके लिए पी, तो one S two S two P three S, मतलब टू पी है तो आगे थ्री पी भी होगा, तो थ्री पी हमारा संभव है। अब देखते हैं पी है, पी, पी है इसका मतलब एल बराबर वन है तो एम एल बराबर माइनस एल से प्लस एल तक जीरो होते हुए जीरो भी रहेगा, तो minus one zero plus one इस तरह हो जाएगा। तो एम एल बराबर जीरो भी आ रहा है तो जीरो भी संभव, और दाहिनावर्त इलेक्ट्रॉन घूमेगा जो भी होगा या वामावर्त घूमे उससे नहीं मतलब है। तो ये हमारा संभव है, टू पी संभव है, अब ये सब भी संभव हो जाएंगे। तो इस तरीके से हम लोग निकाल लेंगे कि कौन संभव है कौन संभव नहीं है। अब क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टी वन कह रहा है किसी परमाणु में निम्नलिखित क्वांटम संख्या वाले कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। अब इसको ध्यान देना है। तो देखिए एन बराबर फोर, एन बराबर हमको चार दे दिया है और एम एस बराबर हाफ माइनस हाफ है। अब देखिए हमने जो रूल पढ़ा था कि किसी भी एक इलेक्ट्रॉन के दो इलेक्ट्रॉनों की चारों क्वांटम संख्याएँ समान नहीं हो सकती हैं। तो कह रहा है किसी परमाणु में निम्नलिखित क्वांटम संख्या वाले कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। अब एन बराबर फोर है तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या टू एन स्क्वायर हमने पीछे फार्मूला पढ़ा था, तो टू और मुख्य क्वांटम संख्या फोर है तो फोर का स्क्वायर तो सोलह हो जाएगा, सोलह में दो गुणा होगा तो बत्तीस हो जाएगा। इस तरह से हम लोग <clears throat> जितने भी इलेक्ट्रॉन उनको निकाल सकते हैं। यहाँ पर एन बराबर थ्री है तो एन बराबर थ्री है। अब देखिए इसमें आगे जो बत्तीस है तो इन बत्तीस इलेक्ट्रॉनों में सोलह इलेक्ट्रॉनों के लिए एम एस बराबर माइनस हाफ होगा। इसको ध्यान दीजिए, सोलह के लिए माइनस हाफ होगा, सोलह के लिए प्लस हाफ होगा, क्योंकि जो उपकोष है उसमें जो कक्षक है तो एक कक्षक में विपरीत चक्रण के दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक दाहिनी तरफ घूमेगा तो दूसरा बाईं तरफ घूमेगा। जैसे यस में एक ही कक्षक है तो ए से दाहिनी तरफ एक, एक बाईं तरफ। मान लीजिए ये ऐसे घूमेगा इस दिशा में तो ये ऐसे घूमेगा इस दिशा में, तभी ये स्थायी रह पाएगा, तभी एक दूसरे के प्रभाव को निरस्त करेंगे। जब एक दाहिनी तरफ घूमेगा दूसरा बाईं तरफ। तो बत्तीस है तो बत्तीस में से सोलह दाहिनी तरफ घूमेंगे, सोलह सोलह बाईं तरफ, इस तरह से। अब आगे देखते हैं, एन बराबर थ्री दिया है, एल बराबर जीरो, तो एन बराबर थ्री एल बराबर जीरो, इसका मतलब ये थ्री एस है। अब यस में केवल एक ही कक्षक होता है तो विपरीत चक्रण के केवल दो ही इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, क्योंकि एल बराबर जीरो है तो यस का मान यस में जाएगा, तो केवल दो इलेक्ट्रॉन थ्री एस कक्षक में संभव है, अतः अभीष्ट इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो हो जाएगी, ठीक ना। तो इस तरीके से हम लोग निकालेंगे। अब देखिए यहाँ पर आप एक चीज ये कह सकते हैं कि यहाँ एन बराबर फोर दिया था तो आपने टू एन स्क्वायर कर दिया, तो टू इंटू फोर का स्क्वायर कह दिया, बत्तीस इलेक्ट्रॉन होंगे, और यहाँ आपने नहीं किया तो इसको ध्यान देना। यहाँ पर देखिए एम एस दिया है, चुंबकीय क्वांटम संख्या नहीं, चक्रण क्वांटम संख्या, चुंबकीय क्वांटम संख्या एम एल होती है। एम एस एस का मतलब स्पिन, स्पिन, और अंग्रेजी में स्पिन का हिंदी मतलब होता है चक्रण, तो ये चक्रण क्वांटम संख्या है। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए यल दे दिया है, जब यल दे दिया तो हमको कक्षक का पता चलेगा, तो यल जीरो होता है यस कक्षक के लिए और यस, यस उपकोष के लिए, उपकोष।
कक्षक निकल रहा है बार बार, उपकोष। अब इसमें एक कक्षक होता है, इसमें विपरीत चक्रण के केवल दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। इसमें नहीं, अगर यल दिया होता तो फिर हम फिर ये फार्मूला नहीं लगाते, फिर देखते कि किस कक्षक, किस उपकोष की बात हो रही है, उसमें कितने कक्षक हैं और कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, फिर उस तरह हम लोग देखते हैं। तो इस बात को ध्यान देना है। अब देखिए कह रहा है यह दर्शाइए कि हाइड्रोजन परमाणु की बोर कक्षा की परिधि उस कक्षा में गतिमान इलेक्ट्रॉन की दी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का पूर्ण गुणक होती है। यह दर्शाइए, यह दर्शाइए कि हाइड्रोजन परमाणु की बोर कक्षा की परिधि उस कक्षा में गतिमान इलेक्ट्रॉन की दी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का पूर्ण गुणक होती है। ये हमको बताना है। तो यहाँ पर देखिए दो चीजें आ रही हैं, एक तो बोर कक्षा और दूसरी दी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य। तो दोनों फार्मूला के हिसाब से हम लोग समझेंगे बात को। तो क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि यह दर्शाना है कि हाइड्रोजन परमाणु की, अब देखिए हाइड्रोजन परमाणु की बात हो रही है तो हाइड्रोजन परमाणु में एक ही कक्षा होती है क्योंकि उसके बाहर एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, न्यूक्लियस के चारों ओर चक्कर लगाता है। तो यहाँ पर देखिए कह रहा है कि बोर हाइड्रोजन परमाणु की बोर कक्षा की परिधि, अब ये जो परिधि है, परिधि का फार्मूला होता है टू पाई आर, परिधि बराबर टू पाई आर होता है, टू पाई आर होता है। तो कह रहा है परिधि उस कक्षा में गतिमान इलेक्ट्रॉन की दी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का पूर्ण गुणक होती है, मतलब पूर्णांक बार बार गुणा किया जाए तो पूर्णांक में होता है, दशमलव में नहीं आता है। तो देखिए सबसे पहले दी ब्रोगली समीकरण के अनुसार दी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का फार्मूला क्या है, लैम्डा बराबर एच अपान एम वी, पीछे हम लोग पढ़ चुके हैं। अब देखिए ब्रोगली ने बताया कि बंद कक्षक तब संभव है जब परिधि पूर्णांक से गुणा करने पर तरंग दैर्ध्य बराबर होता है। ये दी ब्रोगली साइंटिस्ट में ने बताया। कह रहा है कि ब्रो, ब्रोगली ने बताया कि बंद कक्षक तब संभव है जब परिधि पूर्णांक से गुणा करने पर तरंग दैर्ध्य बराबर हो। तो जो परिधि है उसमें जब पूर्णांक का गुणा किया जाए तो वो तरंग दैर्ध्य के बराबर हो जाए बंद कक्षक तभी संभव है। ये ब्रोगली ने बताया।
इस बात को ध्यान दीजिए कि जब तक परिधि पूर्णांक से गुणा करने पर तरंग दैर्ध्य के बराबर नहीं आएगी तब तक बंद कक्षक संभव नहीं है दी ब्रोगली के हिसाब से। अब साइंटिस्ट है, उन्होंने जो बताया उसको हमें मानना पड़ेगा। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब यह है कि टू पाई आर हमारा परिधि तरंग दैर्ध्य के बराबर है गुणा करने पर। तो परिधि टू पाई आर ये हमारी परिधि है, परिधि, और ये तरंग दैर्ध्य है, ये तरंग दैर्ध्य है। और एन का गुणा इसलिए कर दिया कि पता नहीं किस इलेक्ट्रॉन के लिए, तो परिधि बराबर तरंग दैर्ध्य कर दिया। अब यहाँ पर देखिए, मान लीजिए कोई इलेक्ट्रॉन है वो तीसरी कक्षा में है तो एन बराबर थ्री कर दिया, और छठवीं कक्षा में है तो एन बराबर सिक्स कर दिया, और इस तरह से तरंग के रूप में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है, इस तरह दिखा रहा है, तरंग जैसे घूमता है। अब देखिए समीकरण एक में मान रखने पर, अब ये जो समीकरण हमारा है लैम्डा बराबर एच अपान एम वी, इसी में इस ये जो लिखा है इसका मान रख दिया, तो लैम्डा बराबर हमारा टू पाई आर और एन इधर हो जाएगा, लैम्डा की जगह एच अपान एम वी रख दिया, टू पाई आर एन उतना वैसे ही है, लैम्डा की जगह एच अपान एम वी लिख दिया, तो एम वी आर ये पूरा इधर चला गया, तो M V R equal to N H upon two pi इधर कर दिया। अब देखिए, अतः बंद कक्षक के लिए कोणीय संवेग, ये जो हमारा है ये कोणीय संवेग है, पीछे कई बार आया है कोणीय संवेग एम वी आर, और P equal to M V, ये हमारा रेखीय संवेग है। जब कोई कण किसी रेखा में, मतलब सीधी रेखा में चलता है तो रेखीय संवेग होता है, जिसको P से लिखा जाता है, और उसका मान होता है द्रव्यमान गुणे वेग। और जब उस रेख कोणीय संवेग होता है तो कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या होती है, तो त्रिज्या वही चाप मतलब चाप बटे त्रिज्या होती है, तो कोणीय संवेग की जब बात करते हैं तो इसी सं-, रेखीय संवेग में आर आ जाता है, तो वही एम वी आर हमारा कोणीय संवेग हो गया। तो वही कह रहा है, अतः बंद कक्षक के लिए कोणीय संवेग स्थिर होता है जब किसी इलेक्ट्रॉन के लिए स्थिर तरंग दैर्ध्य व्यवस्था होती है। अब देखिए ये एच हमारा प्लैंक कांस्टेंट है, प्लैंक कांस्टेंट, प्लैंक नियतांक है तो इसलिए ये भी कांस्टेंट है। पाई तीन दशमलव एक चार होती है इसकी वैल्यू, ये भी कांस्टेंट है। दो गिनती है, ये भी कांस्टेंट है। और एन हमारा मान लीजिए कोई मुख्य क्वांटम संख्या है तो किसी इलेक्ट्रॉन के लिए होगी तो वो भी कांस्टेंट है। तो पूरा कांस्टेंट है तो इसका मतलब कोणीय संवेग स्थिर है। तो इसीलिए कह रहा है ये भी पूरा कांस्टेंट हो जाएगा। इसीलिए कह रहा है कि अतः बंद कक्षक के लिए कोणीय संवेग स्थिर होता है जब किसी इलेक्ट्रॉन के लिए स्थिर तरंग व्यवस्था होती है। अतः कक्षक में पूर्णांक संख्या में इलेक्ट्रॉन होते हैं। इससे निष्कर्ष निकला कि चूंकि दशमलव में कुछ नहीं आ रहा है तो इसीलिए सब कांस्टेंट है, तो जितने भी इलेक्ट्रॉन होंगे उनकी पूर्णांक में, कक्षक में पूर्णांक संख्या होती है इलेक्ट्रॉनों की। अब देखिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है एच ई प्लस स्पेक्ट्रम के एन बराबर फोर से एन बराबर टू बामर संक्रमण से प्राप्त तरंग दैर्ध्य के बराबर वाला संक्रमण हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में क्या होगा। तो हीलियम में कह रहा है एन बराबर चार से दो में आ रहा है, तो चूंकि दो में आ रहा है तो हमने बताया था लाइमन बामर पाश्चन ब्रैकेट फंड। तो लाइमन का मतलब है कि वन में आएगा, बामर का मतलब टू में आएगा, पाश्चन का मतलब थ्री में आएगा, ब्रैकेट का मतलब फोर में आएगा, फंड का मतलब पाँच में आएगा। तो दो में आ रहा है इसीलिए बामर संक्रमण कह रहा है। एन बराबर दो में आ रहा है चार से। अब देखिए अपने से ऊपर वाले से ही आएगा, जो भी आएगा वो ऊपर वाले से ही आएगा। मान लो ये पहली कक्षा है, दूसरी है, तीसरी है, चौथी है, पांचवी, तो ये ऊपर वाले से चाहे तीसरे से आ जाए, चाहे चौथे से आ जाए, चाहे पांचवें से, अपने से ऊपर वाले से ही आएगा, क्योंकि उसी की ऊर्जा ज़्यादा है तो उससे कम में आएगा, ऊर्जा उत्सर्जित करके। तो दूसरे में आ रहा है। तो कह रहा है कि बामर संक्रमण से प्राप्त तरंग दैर्ध्य के बराबर वाला संक्रमण हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में क्या होगा। तो हीलियम के लिए कह रहा है, बामर के लिए जो संक्रमण है, तो अगर उसकी तरंग दैर्ध्य बराबर हो तो हाइड्रोजन के लिए वो स्पेक्ट्रम क्या होगा, ये कह रहा है। तो इसको देखते हैं। तो देखिए परमाणु के लिए न्यू बार हमारा जो तरंग संख्या है, तो न्यू बार बराबर वन अपान तरंग दैर्ध्य होता है, तरंग संख्या तरंग दैर्ध्य के उल्टा होती है, तो न्यू बार बराबर वन अपान लैम्डा, या न्यू बार बराबर R Z square one upon N one square minus one upon N two square. बार बार वही फार्मूले आ रहे हैं, इनको याद कर लीजिए, बार बार हम कह रहे हैं। अब देखिए एच ई प्लस संक्रमण के लिए, एच ई प्लस संक्रमण वाला हीलियम का एक इलेक्ट्रॉन निकल गया है, दो रहते हैं तो एकदम हाइड्रोजन जैसे ये भी हो गया, क्योंकि इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है बचा, क्योंकि एक प्लस है, इसका मतलब जो दो इलेक्ट्रॉन थे उनमें से एक निकल गया, निकल गया तभी प्लस लगा है। पीछे हम लोग कई बार बता चुके हैं। तो अब जो एच ई है इसका फार्मूला होता है टू एच ई फोर। हमने बताया था कि जो ऊपर लिखा जाता है ये एटॉमिक नम, मास नंबर होता है और नीचे वाला जेड से लिखा जाता है ये एटॉमिक नंबर होता है। ये मास नंबर, ये एटॉमिक नंबर, द्रव्यमान संख्या ये वाली, ये परमाणु संख्या। तो जेड इसका कितना हो जाएगा दो, और एन मुख्य क्वांटम संख्या चार है तथा एन वन बराबर दो है। यहाँ पर आ रहा है दो में, तो ये एन वन हो गई और ये एन टू हो गई। चार से दो में आ रहा है, मतलब एन टू से एन वन, तो एन टू हमारी फोर हो गई, एन वन हमारा दो हो गया। तो ये न्यू बार बराबर वन अपान लैम्डा होगा, न्यू बार बराबर वन अपान लैम्डा, तो न्यू बार बराबर, अब न्यू बार बराबर ये भी होता है, इतना भी होता है, तो न्यू बार बराबर R H into R H मतलब हाइड्रोजन के लिए। ये देखिए पहले हीलियम का निकालना है, आर एच क्या इसको आर एच ई लिखना चाहिए था हीलियम के लिए, आर एच ई, तो आर एच ई, तो न्यू बार बराबर R H E one upon two का स्क्वायर, एन वन हमारा टू हो गया, ये एन वन है, ये एन टू है, जहाँ आ रहा है वो एन वन है, ऊपर से आ रहा है ये एन टू है, क्योंकि कक्षाएं मान लीजिए न्यूक्लियस है तो पहली कक्षा, दूसरी कक्षा, तीसरी कक्षा, तो ये एन वन हो गई, ये एन टू हो गई, ये एन थ्री हो गई। <clears throat> तो यहाँ पर जो है आर एच ई है ये, तो न्यू बार बराबर आर एच ई जेड के लिए आर एच ई लिख दिया इंटू, अब ये one upon N one square, तो एन वन टू है और एन टू हमारा फोर है। अब यहाँ पर देखिए ये न्यू बार बराबर वन अपान लैम्डा बार बार क्यों लिख रहा है, <clears throat> उसका कारण ये है क्योंकि ये कह रहा है कि प्राप्त तरंग दैर्ध्य जो है के बराबर वाला संक्रमण हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में क्या होगा, तो इसलिए तरंग दैर्ध्य बार बार लिख रहा है। तो ये तरंग दैर्ध्य बराबर न्यू बार बराबर वन अपान लैम्डा बराबर आर एच ई हीलियम, ये हीलियम है एक तरह से, तो आर जेड स्क्वायर हीलियम के लिए और ब्रैकेट में N one square minus one upon N two square हो जाएगा। तो ये बराबर आर तो आर ही रहेगा क्योंकि उसमें भी लिखेंगे इस पे हाइड्रोजन वाले में तो कट जाएगा, इसलिए आर की वैल्यू रखने कोई मतलब। अब जेड की वैल्यू यहाँ रखना पड़ेगा, तो टू का square two H E four होता है हीलियम के लिए, तो जेड की वैल्यू टू है। ये देखिए भूल गया है, यहाँ पे नहीं लिखा है। अब हम लोग इसको वन अपान एन वन हमारा टू है और एन टू फोर है, तो एन वन टू का स्क्वायर हो जाएगा माइनस वन अपान फोर का स्क्वायर। अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे, यहाँ पर टू का स्क्वायर होना चाहिए था, भूल गए, हमने लिख दिया यहाँ पर। जब इसको सॉल्व करेंगे तब ये निकल करके इतना आएगा, न्यू बार बराबर three R H upon four, ये हीलियम के लिए। अब देखिए हाइड्रोजन के लिए जब निकालेंगे तो फिर ये फार्मूला हम इसी तरह लगाएंगे, न्यू बार बराबर one upon lambda equal to R, hydrogen है तो एच लिख देंगे, ऐसे रहने दीजिए, हाइड्रोजन है एच लिख देंगे, इंटू जेड स्क्वायर ब्रैकेट में one upon N one square minus one upon N two square बराबर हो जाएगा, आर तो वही रहेगा, इंटू यहाँ पर हाइड्रोजन वन एच वन होता है तो इसका जेड वन होगा, इसलिए देखिए यहाँ पे वन लिखा है तो वन का स्क्वायर होगा। तो ये सॉल्व करने पर हाइड्रोजन के लिए R H one upon N one square minus one upon N two square equal to three R H by four आ जाएगा। नहीं, three R H by four ये हीलियम का है, ये हीलियम के लिए है। अब चूंकि क्वेश्चन में ये देखे three R H by four, अब चूंकि हमसे प्रश्न में ये कह रहा है कि हीलियम के लिए बामर संक्रमण से प्राप्त तरंग दैर्ध्य के बराबर वाला संक्रमण हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में क्या होगा, इसलिए ये जो तरंग दैर्ध्य निकला है न्यू बार या वन अपान लैम्डा कहें, ये जो निकला है हीलियम का तरंग दैर्ध्य या न्यू बार, इसी को वन अपान लैम्डा के बराबर ही होता है क्योंकि तरंग संख्या बराबर वन अपान तरंग दैर्ध्य होता है। तो इसको जो है बराबर कर दिया हाइड्रोजन के लिए, क्योंकि बराबर तरंग दैर्ध्य वाला हाइड्रोजन में पूछ रहा है कि स्पेक्ट्रम कहाँ से निकलेगा। तो जब इसको बराबर कर दिया हीलियम से, ये हीलियम का है और ये हाइड्रोजन का है। तो इसके जब बराबर कर दिया तो अब ये आर एच आर एच तो कट जाएँगे। अब ये सॉल्व करने पे one upon N one square minus one upon N two square बराबर तीन बटे चार बचेगा। अब इसको जब आप लोग सॉल्व करेंगे तो एन वन बराबर वन और एन टू बराबर दो आ जाएगा। तो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम जब जो है बामर श्रेणी में एन बराबर वन वन और एन बराबर टू होगा, तब ये मतलब ये हाइड्रोजन में एन वन बराबर वन होगा और एन टू बराबर टू होगा, तब जो है हमारा बामर श्रेणी में जो हीलियम है उसके हिसाब से तरंग दैर्ध्य निष्कासित करेगा। तो इसीलिए कह रहा है अतः संक्रमण एन बराबर वन से एन बराबर टू तक होता है। तो एन बराबर वन से टू तक होगा। तो हाइड्रोजन में हमको पता ही है कि हाइड्रोजन में सिर्फ एक ही कक्षा है और एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। तो जाहिर सी बात है कि ये पहली कक्षा से जब दूसरी कक्षा में जाएगा तो दूसरी में मतलब बामर होता है दूसरी के लिए, जब दूसरी में उछल के जाएगा तब बामर वाला स्पेक्ट्रम वाला तरंग दैर्ध्य निकलेगा। इसीलिए संक्रमण एन बराबर वन से एन बराबर टू तक होता है। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखते हैं। कह रहा है एच ई प्लस गैस है, H E plus two gas plus एक इलेक्ट्रॉन इधर है, मतलब एक हीलियम है। हीलियम में हमने बताया था कि दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, टू एच ई फोर होता है इसका formula, two H E four होता है, ये जेड होता है, यही प्रोटॉनों की संख्या है। और अगर इलेक्ट हमारा परमाणु उदासीन है तो यही इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। तो जाहिर सी बात है कि अगर उदासीन होगा हीलियम तो उसमें दो इलेक्ट्रॉन होंगे, <clears throat> लेकिन एच ई प्लस है मतलब एक प्लस है मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकल चुका है, तो इसमें एक ही इलेक्ट्रॉन था और वो भी निकाला जा रहा है, वो भी निकल गया। जब ये गैस की अवस्था में था, जी का मतलब गैस, तो वो भी इलेक्ट्रॉन निकल गया। उसी निकले इलेक्ट्रॉन को इधर प्लस माइनस प्लस एक इलेक्ट्रॉन यहाँ लिखा गया, ताकि दोनों तरफ से हमारी जो रासायनिक क्रिया का समीकरण है वो बैलेंस रहे, संतुलित रहे, इसलिए ऐसा लिखा गया। प्रक्रिया के लिए आवश्यक ऊर्जा की गणना कीजिए। अब देखिए जाहिर सी बात है कि एक इलेक्ट्रॉन इसमें है, अब उसको निकालेंगे तो नाभिक के आकर्षण से वो बंधा हुआ है, अब उसको हम निकाल रहे हैं, तो निकालने के लिए हमको उस ऊर्जा देना पड़ेगा जितना नाभिक के आकर्षण से बंधा हुआ है।
तो वो ऊर्जा देना पड़ेगा तभी वो नाभिक के आकर्षण से मुक्त हो रहा है। तो इसीलिए कह रहा है कि प्रक्रिया के लिए आवश्यक ऊर्जा की गणना कीजिए। हाइड्रोजन परमाणु की तलस्थ अवस्था में आयनन ऊर्जा 2.18 point one eight into ten power minus अट्ठारह जूल प्रति आइटम होती है। अब देखिए हाइड्रोजन के लिए तलस्थ अवस्था यानी ग्राउंड स्टेट, तो हमें पता है कि ये हाइड्रोजन का जो एटम है उसमें नाभिक है, उसमें एक ही कक्षा है, उसी के चारों ओर इलेक्ट्रॉन हमारा चक्कर लगा रहा है। तो अब कंडीशन ये है कि जब इससे एक इलेक्ट्रॉन निकल गया तो इसके पास भी एक ही इलेक्ट्रॉन बचा। जब एक ही इलेक्ट्रॉन बचा तो कंडीशन तो इसकी हाइड्रोजन जैसे ही हो गई, क्योंकि H plus है, इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन इससे निकला है, तो कंडीशन तो इसकी हाइड्रोजन जैसे ही हो गई। तो जो तलस्थ अवस्था में आयनन ऊर्जा, आयनन का मतलब आयन बनाने के लिए, मतलब H है तो उसको H plus बनाने के लिए, आयन बनाने के लिए, मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए ऊर्जा इतनी है। तो अब इसको देखते हैं, हाइड्रोजन परमाणु के लिए यह फार्मूला होता है ई एन बराबर minus two pi square M Z square E की power four upon N square H square, ठीक ना, ये फार्मूला होता है। तो अब आयोनाइजेशन एनर्जी या हिंदी में आयनन ऊर्जा कहें तो आयनन ऊर्जा का मतलब ही होता है कि किसी इलेक्ट्रॉन को नाभिक के आकर्षण से उसको अनंत में भेज दिया जाए ताकि वो लौट के ना आए, तभी आयन बन पाएगा। तो अनंत में ऊर्जा ज़्यादा है तो आयन बनाने के लिए ज़्यादा ऊर्जा में कम को घटा देंगे, मतलब पहली आयनन ऊर्जा में अनंत वाली आयनन ऊर्जा को घटा देंगे, मतलब अनंत में जो ऊर्जा है और जो पहली कक्षा में ऊर्जा है उसको घटा देंगे। तो अनंत में तो जीरो ऊर्जा है, तो जीरो में से ये जो है घटा देंगे जो पहली कक्षा में ऊर्जा, यानी का मतलब कक्षा, कक्षा की संख्या ये वन हो सकती है, टू, थ्री, कहाँ इलेक्ट्रॉन है उसके हिसाब से। तो जीरो माइनस माइनस में तो पूरा माइनस में लिख दिया two pi square M Z square E की power four upon H square. यहाँ पर एम हमारा द्रव्यमान होगा इलेक्ट्रॉन का, जेड परमाणु क्रमांक जिसको द्रव परमाणु संख्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन का आवेश है, एन किस कक्षा में है, एच हमारा प्लैंक कांस्टेंट है। तो ये two pi square M E की power four Z square upon N square आ गया। ये एन यहाँ पे नहीं लिखा है, यहाँ पर एन स्क्वायर लिखना चाहिए था, भूल गया होगा। तो ये आ गया यहाँ पर इतना वैल्यू इसकी। हिंदी वाले वर्जन में बड़ा गड़बड़ रहता है। अब देखिए यहाँ पे एच भी नहीं लिखा है, एन स्क्वायर लिखा है तो एच स्क्वायर भूल गया।
या फिर इसने वैल्यू तो रखा नहीं, two pi square M E की power four Z square upon N square H square. ये माइनस का केवल प्लस हो जाएगा, बाकी तो पूरा वैसे ही लिखा जाएगा। अब हाइड्रोजन एच वन के लिए, अब हाइड्रोजन है तो वन एच वन होता है तो जेड ये लिखा जाता है, तो जेड बराबर वन हो जाएगा, तो जेड की जगह वन रख देंगे तो हमारी आयनन ऊर्जा आ जाएगी हाइड्रोजन के लिए two pi square M E की power four upon N square. ये एच नहीं लिख रहा है, इसको देख लेते हैं। अब इंग्लिश वाली बुक में देखिए कितना आसान कर दिया है उसने, पूरी वैल्यू को जो NCERT में सॉल्व करके लिखा है उसको डायरेक्ट लिखा है। ई एन बराबर minus two point one eight into ten to power minus eighteen Z square upon N square. सीधा सीधा द्रव्यमान परमाणु संख्या लिखिए और किस कक्षा में इलेक्ट्रॉन है वो लिखिए। अब for ground state of hydrogen atom, जब हाइड्रोजन एटम अपनी तलस्थ अवस्था में है तब क्या कंडीशन है, तो तलस्थ अवस्था के लिए क्या होगा कि तलस्थ अवस्था से निकल के वो अनंत में जाएगा, तो तलस्थ अवस्था उसकी कौन सी है, एक ही इलेक्ट्रॉन है तो पहली कक्षा में होगा, तो अनंत के लिए जीरो हो गई ऊर्जा, क्योंकि अनंत में जीरो ली जाती है और जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन पास में आता है नाभिक के निगेटिव होती जाती है, इसीलिए ये पूरा निगेटिव है। अब माइनस का साइन लगा दिया और ई एन हमारा पीछे लिखा था minus two point one eight into ten power minus eighteen. Z की वैल्यू इलेक्ट्रॉन में एक ही है हाइड्रोजन में तो वन रख दिया, और पहली कक्षा में है तो एन की वैल्यू भी वन हो गई। इसको सॉल्व किए तो आ गया डेल्टा ई बराबर two point one eight into ten power minus eighteen joule for the given process. अब देखिए क्या होगा कि वो ये कह रहा है कि जो हाइड्रोजन था उसके लिए तलस्थ अवस्था में ये आयोनाइजेशन एनर्जी, मतलब उसके लिए डेल्टा ई की वैल्यू आ गई, आयोनाइजेशन एनर्जी हमको क्वेश्चन में दिया था। ये देखिए the ionization energy for the H atom in the ground state, तो वही देखिए सॉल्व किया गया तो आ भी गई हमारी। अब देखिए फॉर द गिवन प्रोसेस, अब हमको क्या करना है, हीलियम एच ई प्लस है गैस अवस्था में, उससे एक इलेक्ट्रॉन और निकालना है तभी वो एच ई प्लस टू बनेगा, प्लस वन है अब प्लस टू बनना है तो एक इलेक्ट्रॉन और निकला, वो उस इलेक्ट्रॉन जो निकला उसको यहाँ लिख दिए ताकि हमारी समीकरण संतुलित रहे। तो अब देखिए ion electron is removed from N बराबर वन टू एन बराबर इनफाइनाइट। अब ये जो हम इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं, चूंकि हीलियम में अब एक ही इलेक्ट्रॉन बचा हमारे पास, तो ये भी हाइड्रोजन की तरह हो गया। तो इसका मतलब ये है कि अब इसकी भी एक ही कक्षा बची, तो एक कक्षा से अनंत में ले जा रहे हैं, तभी वो लौट के इलेक्ट्रॉन नहीं आएगा, यानी ये आयन के फॉर्म में बन जाएगा। तो एन बराबर वन हो गया और अनंत में ले जा रहे हैं, तो ये एन वन हो गया, ये एन टू हो गया एक तरह से। तो डेल्टा ई अब फिर से वही फार्मूला लगाएँगे जो यहाँ पर लगाए हैं। तो ई इनफाइनाइट मतलब अनंत माइनस ई वन मतलब पहली कक्षा में, तो अनंत में तो जीरो होती है, माइनस है तो माइनस साइन लगा दिया जाए, minus two point one eight into ten power minus eighteen, ये हमारे फार्मूले में है। अब एच ई के लिए देखिए, हीलियम के लिए जो द्रव्यमान संख्या है वो टू एच ई फोर लिखा जाता है, तो ये जेड बराबर टू हो जाएगी। तो हाइड्रोजन के लिए जेड बराबर वन थी तो वन लिखा गया, हीलियम के लिए जेड बराबर टू है तो टू लिखा गया, कक्षा पहली है तो यहाँ भी पहला लिख दिया गया। तो ये देखिए आ गई डेल्टा ई बराबर eight point seven two into ten power minus eighteen joule. इसलिए the energy required for the process is eight point seven two into ten power minus eighteen joule. इसका मतलब हीलियम में जो एच ई प्लस बन गया है उससे अब अगर एक इलेक्ट्रॉन और निकालेंगे तो इतनी ऊर्जा हमको देनी पड़ेगी, देनी पड़ेगी, निकलेगी नहीं, क्योंकि नाभिक के आकर्षण से मुक्त करना है तो हमको ऊर्जा देनी पड़ेगी। तो इस चीज को ध्यान रखना है। अब देखिए हिंदी वाले में क्या है, डायरेक्ट पूरा लिखा है, उसकी वैल्यू नहीं लिखा। अब हाइड्रोजन के लिए जेड बराबर वन रख दिया है तो ये वैल्यू आ गई है, उसने सॉल्व करके एच एच लिखा ही नहीं कुछ। और हीलियम के लिए जेड बराबर टू ऐसे ही करना है। तो हिंदी वाली बुक की बजाय इंग्लिश वाला जो हमने सोल्यूशन बताया उस हिसाब से आप लोग समझिए। तो यहाँ पर इसको, यहाँ पर जेड स्क्वायर लिखा है, यहाँ पर लिखा ही नहीं, जेड स्क्वायर लिखना चाहिए। तो हाइड्रोजन के लिए एक हो जाएगा तो इतना आ जाएगा, और हीलियम के लिए दो हो जाएगा तो दो का जब स्क्वायर करेंगे तो इतना आ जाएगा हीलियम के लिए। तो एच ई प्लस से ये बनने के लिए इतनी ऊर्जा हमको देनी पड़ेगी, अतः अभीष्ट ऊर्जा eight point seven two into ten power minus eighteen joule हो जाएगी। तो हिंदी वाली बुक में काफ़ी गलत दिया गया है, तो इसको ध्यान रखिएगा आप लोग। अब पैंतीसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है यदि कार्बन परमाणु का व्यास 0.15 नैनोमीटर है तो उन कार्बन परमाणुओं की संख्या की गणना कीजिए जिन्हें 20 सेंटीमीटर स्केल की लंबाई में एक एक करके व्यवस्थित किया जा सकता है। तो परमाणु, कार्बन परमाणु का व्यास 0.15 नैनोमीटर है, मीटर में बदल लिया तो दस ग्यारह माइनस नौ का गुणा हो गया, तो ये आ गया 1.5 point five into ten power minus ten metre. अब रेखा की लंबाई एक स्केल मतलब पटरी दे दी गई है तो उसकी लंबाई 20 सेंटीमीटर यानी 20 गुणे दस घाते माइनस टू मीटर हो जाएगी, यानी दो गुणे दस घाते माइनस वन मीटर हो जाएगी। इसको आगे इस तरह लिख सकते हैं। तो इसलिए एक सेंटीमीटर लंबाई में कार्बन परमाणु रखे जाते हैं। एक सेंटीमीटर में कितना रखे जाएँगे?
तो 20 सेंटीमीटर में जितना है और जो कार्बन परमाणु का व्यास है उससे भाग दे दिए तो आ गया कार्बन के परमाणुओं की संख्या 1.33 point three three into ten power nine. अब देखिए इसको हम लोग सिंपल भाषा में इस तरह कर सकते हैं। अब देखिए एक परमाणु का व्यास इतने मीटर है, तो चूंकि 1.5 point five into ten to power minus ten metre बराबर है एक एटम के, तो इसलिए एक मीटर कितने एटम के बराबर होगा? One upon one point five into ten to power minus ten. इसलिए इतने मीटर कितने एटम के बराबर होगा? Two into ten to power minus one metre. तो ये आ जाएगा one into two into ten to power minus one upon one point five into ten power minus ten. वही देखिए यहाँ पे किया है, two into ten to power minus one upon one point five into ten power minus ten. तो ये आ गया one point three three into ten power nine. अतः बीस सेंटीमीटर में ये चीज गलत लिख दिया है, एक सेंटीमीटर नहीं, तो 20 सेंटीमीटर में कार्बन के परमाणु की संख्या 1.33 point three three into ten power nine आ जाएगी। इसको सॉल्व करने पे वही चीज है। तो आज अब यहीं तक, अब आगे हम लोग स्टडी करेंगे अगले लेक्चर में 36 नंबर क्वेश्चन।